तो फ्रेंट्स आज हम बनाने वाले हैं एक मीनी ड्रिल मेशिन, इसको बनाने के लिए मैं ले रहा हूँ ये छोटा सा डीसी मोटर, ये मोटर आपको टोएकार के अंदर मिल जाएगा, अगर आपके पास टोएकार नहीं है तो आप इसको इलेक्ट्रोनिक्स की साब पर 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 है तो आप इस पीबीसी पाइप को थोड़ा गरम कर लिजिए और उसके बाद इस मोटर को इस पीबीसी पाइप के अंदर डाल दीजिए, वो अच्छी से चले जाएगा, तो फ्रेंट्स मैं यहां पर मोटर को डाल दिया हूँ और ये दोनों हमारा मोटर की होयार है, तो फ 5 रुपे में मिल जाएगा, इलेक्ट्रोनिस की सब पर, अगर आपके पास नहीं है, तो आप इसको खरी सकते हो, तो मैं यहां पर इस चार्जिंग सर्किट को इसके अंदर इस तरीके से फसा देता हूँ, और यहां पर इसको टाइट करने के लिए, मैं यहां पर फेबीकु नहीं है, आप यहां पर जो ओयर को जिसके साथ सोल्डरिंग कर सकते हो, तो मैं यहां पर इसको सोल्डरिंग कर दिया हूँ, आप यहां पर देख सकते हो, तो फ्रेंड्स अभी मैं यहां पर इस सोल्डरिंग के उपर टेपिंग कर देता हूँ, ताकि यहां पर सर्ट सर्कि का लेता हूँ आप इसको फेबिकूक की दोरान भी चिपका सकते हो तो फ्रेंडस आप यहां पर देख सकते हो मैं इसको ग्लू की दोरान चिपका लियाऊं और इसका ड्रिल बिड़ बनाने के लिए मैं कुछ श्टेरिक का जूगर्य किया हूँ आप यहां पर piece cut कियहों और उसके अंदर जो hole होता है उसके अंदर मैं drill bit को फसा लिया हो और से मुस्छी प्रकार से इस motor के अंदर भी मैं इसको फसा लेता हो तो फ्रेंड्स अभी हमारा ये drill machine complete हो गया है इसको चलाने के लिए हमें mobile charger का use करना पड़ेगा तो मैं यहां पर इस charging jack को इस charging circuit के अंदर लगा देता हूँ तो आप यहाँ पर देख सकते हो हमारा यह drill bit गूम रहा है तो फ्रेंट्स अभी मैं इस drill machine को testing करके आपको दिखाता हूँ तो मैं यहाँ पर एक PVC pipe का sheet को ले रहा हूँ और इसके उपर मैं एक drill करके आपको दिखा देता हूँ तो आप यहाँ पर देख सकते हो इसके उपर हमारा drill हो रहा है तो यह drill machine इसके उपर drill कर दिया है आप यहाँ पर देख सकते हो तो यह है जो हमारा drill machine है यह बहुत ही छोटी है और ये हमारा इस तर kompli की चोटी चोटी चीज के उपर drill कर सकते है बड़ी बड़ी जो लकडी आता है लोहा आता है उसके उपर ये drill नहीं कर सकते है तो फ्रेंड्स आप अपने चोटी मोटी drill करने के लिए इस machine को यूज कर सकते हो और ये मेसिन आपको कैसा लगा मुझे कमेंट बक्स में कमेंट करके बताईए अगर ये ड्रील मेसिन अच्छी लगी है तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजे और अपनी दोस्तों के साथ सेर भी कर दीजे अगर आपने हमारी चैनल में नए आये हैं